Hello Friends, Welcome back in YCP English Mantra दोस्तो आज आपको मैं इस वीडियो में सिखाने वाले हैं एक और Advanced Structure तो आईए देखते हैं वो Advanced Structure क्या है कभी कभी हमें अपर डेलाइफ में इस प्रकार के Sentences बोलने होते हैं जैसे इसमें खुस होने वाली क्या बात है इसमें चुगली करने की क्या बात है इसमें बताने वाली क्या बात है तो जब बोलने होते हैं आपको ऐसे Sentences तो ऐसे Sentences को बनाने के लिए जिस Structure को फालो करते हैं वो है सबसे पहले आएगा What's There To इसके बाद आएगा वर्व का First Form इसके बाद आएगा Object इसके बाद Other Word आएगा और फिर लाश्न में Question Mark लगाएगा आईए Example के माध्यम से और अच्छे समझ लेते हैं इसमें चुगली करने की क्या बात है What's There To Tattle इसमें रोने की क्या बात है What's There To Weep इसमें हसने की क्या बात है What's There To Love इसमें जगडा करने क्या बात है What's There To Queral इसमें खुस होने वाली क्या बात है What's There To Be Happy इसमें चुपाने वाली क्या बात है What's There To Hide इसमें बताने वाली क्या बात है What's There To Till That's it friends, आज की बीड़ों बस इतना ही तो आएए करते आपसे Question हमारा question है आपसे इसमें लड़ाई करने वाली क्या बात है तो friends से इस sentence को रानाशन क्या होगा आप सभी लोग comment करके बताईए और friends अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो please वीडियो को like करिए, share करिए, comment करिए क्योंकि आपका एक like, share, comment में motivation देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए, till then bye bye, take care, keep learning, keep practicing